और सर्दियों में skin dry हो जाती है हाथों के भी skin dry जाती है face पर भी लगता है पाऊंओ पर भी मैं आपसे share करूंगी जब मैं बहुत छोटी थी और कुछ चीदेशिते होती है जो आप बच्छमने से देखते आते नंवा आपके अंदर हैमर हो जाती है तो मैंने अपने अम्मी को हमीशे यह देखा और मैं आप लोगों को भी ही कह анवी कि यहीज इस्तमाल करें आ बॉौटल में अम्मी यह परें कि मैं आफम घोसे साथ उसमें रोजचा उसके इंदर ग्लिसरीण और उसमें olive oil glycerine and rose water and lemon juice थोड़ा सा लेमादर नीबू का रस आपने डाला rose water आपने ले ले लिये तकरीमन five to six table spoon glycerine तो one teaspoon बहुत है यह और इतना सस्ता नुस्खा है यह और आजकल कीनू आए वें तो कीनू को थोड़ा साथ कद्दूकश कर लें ताकि इसका थोड़ा चुड़ा सा औरेंच छिलका है वो आपने सब bottle में डाल दिया और आपने रात को हिलाया और हिलाने के बाद आप दिन में भी मगर हाँ यह चीज लगा कि आप धूप में नहीं जाएंगे क्योंकि इस चीज में तेल होता ना उईली उससे रंग आप ऐसे धूप में निकलेंगा आप रंग काला हो जाएगा तो आपने अपने हाथ की मसाज और यह गैरंटी है कि यह चीज वो चीज एक घरेलू नुसका है इसको आप लगाएं आप यह भी कर सकते हैं एक बॉटल लें स्प्रेइ वाली छोटी मिलती है उसमें आपने सिर्फ रोज वाटर उसमें आपने ग्लिसरीन और लेमन जूस उ वो जब आप बाहर निकलते हैं या आप मेक अप करते हैं तो आपने उस प्रेइ मूपे कर लिया तो उसे फ्रेशनेस और एक ग्लो आ जाती है तो दो तरीके एक में ऑलिवायर वो एसम मॉइस्टिराइजर काम करता है आप पाओं पे एडियों पे हातों पे मूँ के उपर आप लगाएं आपकी स्केन भी फ्रेश रहेगी और बहुत सस्ता इलाज है तो एक और टिप के साथ हाधिर होती हूं